हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम GK/GS से रिलेटेड अप्रोक्स 40 क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर करेंगे, जिसमें कि हम aavrit beejon kee vargikee इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये मेरा part-24 है। इसी तरह हम कई प्रीवियस पार्ट अपलोड कर चुके हैं जिसमें कि हमने GK/GS से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने सोल्व किए हैं, ठीक है। तो उनका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट के रूप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किसे वर्गिकी का जनक कहा जाता है, ठीक है। वर्गिकी का पितामह किसे कहा जाता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लीनियस, ठीक है। लीनियस को ही वर्गिकी का पितामह यानी जनक कहा जाता है, ओके, यानी कि फादर्स ऑफ टेक्सोनोमी कहा जाता है लीनियस को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, सिस्टेमा नेचरे पुस्तक किसने लिखी है, ठीक है। सिस्टेमा नेचरे नामक पुस्तक किसने लिखी है आपको बताना है। तो ये लिखने वाला साइंटिस्ट था लीनियस, ठीक है। सिस्टेमा नेचरे पुस्तक किसने लिखा, तो लीनियस ने लिखा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लीनियस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकरण की आधारीय इकाई यानी आधारीय यूनिट क्या होता है। तो वर्गीकरण की आधारीय जो यूनिट होता है, इकाई जो होता है वो होता है कुल, ओके। कुल जो है होता है वर्गीकरण की आधारीय इकाई होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आलू किस कुल से संबंधित है, यानी आलू जो है किस कुल से संबंधित होता है ये आपको बताना है। तो ये जो है सोलेनेसी, सोलेनेसी कुल से जो संबंधित होता है ये आपका आलू, ओके। आलू किससे, किस कुल से संबंधित होता है, तो सोलेनेसी कुल से संबंधित होता है आपका पोटैटो, ठीक है। नेक्स्ट है, कपास किस कुल से संबंधित है, कपास किस कुल से संबंधित रखता है, तो ये मालवेसी कुल से संबंधित रखता है, ठीक है। कपास किस कुल से संबंधित है जी, तो मालवेसी कुल से संबंधित है, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, बैगन किस कुल का पौधा है, तो बैगन जो है सोलेनेसी कुल का पौधा है, ठीक है। बैगन किस कुल का पौधा है, सोलेनेसी कुल का पौधा है, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा, सोलेनेसी कुल का पौधा है, ठीक है। नेक्स्ट है, कपास के पौधा का वंशीय नाम क्या है, यानी जेनेटिक नेम क्या है, ओके। तो कपास के पौधा का वंशीय नाम जो होता है वो होता है गॉसिपियम, गॉसिपियम होता है कपास के पौधे का वंशीय नाम, यानी कि जेनेटिक नेम होता है गॉसिपियम, ठीक है, गॉसिपियम होता है, ठीक है। नेक्स्ट है, आम का वास्तविक नाम क्या है, ओके। आम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, साइंटिफिक नेम क्या होता है, यानी वास्तविक नाम क्या होता है। तो आम का जो वास्तविक नाम होता है वो होता है मेंजीफेरा इंडिका। क्या होता है, मेंजीफेरा इंडिका इसका साइंटिफिक नेम होता है, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा, मेंजीफेरा, मेंजीफेरा इंडिका, ठीक है। नेक्स्ट है, अनाज वाले पौधे किस कुल से संबंधित रखते हैं, तो अनाज वाले जितने भी पौधे होते हैं वो ग्रेमिनी, ग्रेमिनी कुल, कुल से संबंधित रखते हैं, ओके, ग्रेमिनी कुल से ये संबंधित होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है question number ten, okay, question number ten हमारा है, गेहूं के पौधे का वास्तविक नाम यानी कि साइंटिफिक नाम क्या है। तो गेहूं के पौधे का साइंटिफिक नाम, वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम, ओके, ट्रिटिकम एस्टिवम होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ट्रिटिकम एस्टिवम, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दलहनी पौधे संबंधित है। दलहनी पौधे किस कुल से संबंधित होते हैं? तो ये लेग्यूमिनोसी लेग्यूमिनोसी कुल से संबंधित होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सबसे बड़ा कुल कौन सा है? कुल में सबसे बड़ा कुल जो होता है वो होता है कंपोजिटी। ओके, कुल में सबसे बड़ा कुल किसे माना जाता है? कंपोजिटी को सबसे बड़ा कुल माना जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, कंपोजिटी जो होता है सबसे बड़ा कुल होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, मूंगफली यानी ग्राउंड नट का वानस्पतिक नाम क्या होता है? इसका साइंटिफिक नाम क्या होता है, वैज्ञानिक नाम क्या होता है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो मूंगफली का जो वनस्पतिक नाम होता है वो होता है एरिकस हाइजो हाइजो हाइपोजिया, ठीक है, एरिकस हाइपोजिया, ठीक है। तो option number C correct answer हो जाएगा, एरिकस हाइपोजिया जो होता है मूंगफली का वनस्पतिक नाम होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है? चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम होता है थिया साइनेंसिस, थिया साइनेंसिस यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, थिया साइनेंसिस जो होता है चाय के पौधे का वास्तव वनस्पतिक नाम होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल बीज यानी ऑयल सीड्स वाली फसल किससे संबंधित होती है? तो तेल बीज वाली जितने भी फसल होते हैं ये संबंधित होते हैं, रिलेटेड होते हैं क्रूसीफेरी से, क्रूसीफेरी से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्रूसी क्रूसीफेरी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे लंबा जीवित वृक्ष क्या है? सबसे लंबा जीवित वृक्ष को वो कौन सा है जो सबसे लंबा जीवित वृक्ष है? तो वो है यूकेलिप्टस, ओके, यूकेलिप्टस, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, यूकेलिप्टस, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है Atropa bell, belladonna, okay, Atropa belladonna किस भाग से बेलाडोना औषधि प्राप्त की जाती है? ठीक है, तो ये प्राप्त की जाती है इसके पत्तियों से, किससे? लीव्स से, यानी इसके पत्तियों से प्राप्त की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफ एफेड्रा पौधा का कौन सा भाग एफेड्रिन, ओके, यहाँ पे एफेड्रिन औषधि होता है, ठीक है, एफेड्रिन होता है, ओके, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, एफेड्रिन होता है, द्रिन नहीं होता है, ड्रिन होता है, ठीक है, एफेड्रिन औषधि प्राप्त होता है। तो ये जो होता है एफेड्रा पौधा के तना भाग से जो है एफेड्रिन औषधि यानी दवाई जो है तैयार किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉर्फिन निकाला जाता है, मॉर्फिन किससे निकाला जाता है जी? तो मॉर्फिन निकाला जाता है पेपेबर सोमनीफेरम से, ओके, पैपेर पैपेवर सोमनीफेरम से मॉर्फिन निकाला जाता है, ठीक है। Option number B correct answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट है, फूल गोभी, ओके, यानी कॉलीफ्लावर के पौधे का कौन सा भाग खाया जाता है? तो फूल गोभी के पौधे का हम लोग पुष्पकर्म, पुष्पकर्म भाग हम लोग खाते हैं। कौन सा भाग खाते हैं फूल गोभी का? पुष्पकर्म भाग हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, खाने में। नेक्स्ट है, पौधे के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? कॉफी जो प्राप्त करते हैं हम पौधे के कौन से भाग से हम प्राप्त करते हैं? तो वो बीजों से हम लोग प्राप्त करते हैं, यानी कॉफी का हम लोग बीज भाग हम लोग खा, खाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बीज, ठीक है। नेक्स्ट है, अफीम, अफीम किससे प्राप्त होती है? अफीम किससे प्राप्त किया जाता है? तो ये बिना फले, बिना फके, पके फल के लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है, बिना पके, यहाँ पे पके होगा, ठीक है, बिना पके फल के लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है। ओके, बिना फके नहीं बल्कि पके होगा, बिना पके फल के लेटेक्स से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है रेसरपिन, रेसरपिन नाम औषधि, रेसरपिन नामक औषधि जो होता है, दवाई जो होता है, किससे प्राप्त किया जाता है जी? तो ये ये प्राप्त किया जाता है राउवोल्फिया सर्पेटाइना से। ओके, राउवोल्फिया सर्पेटाइना से प्राप्त किया जाता है रेसरपिन नामक औषधि यानी कि मेडिसिन, ठीक है। नेक्स्ट है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है जी? तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत जो होता है वो होता है आंवला। क्या होता है? विटामिन सी का सबसे अच्छा बेस्ट जो सोर्स होता है वो आंवला होता है। आंवला का यूज करेंगे तो उसमें हमें काफ़ी विटामिन सी हमें देखने को मिलेगा, ठीक है, यानी अंदर से महसूस होगा, केमिकल प्रॉपर्टी उसमें होता है, ठीक है। तंबाकू की पत्तियां में होता है, तंबाकू की पत्तियों में क्या पाया जाता है? तो आप लोग जानते होंगे निकोटीन, निकोटीन नामक पदार्थ इसमें पाया जाता है तंबाकू में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा निकोटीन, ठीक है। नेक्स्ट है उच्च रक्तदाब यानी कि high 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 blood pressure, ठीक है। उच्च रक्तदाब को रोकने के लिए किस औषधि का यूज करते हैं, किस औषधि को हम लोग प्राप्त करते हैं? तो उनका नाम है राउवोल्फिया जाति से, ठीक है, राउवोल्फिया जाति से जो है इसी से दवाई प्राप्त किया जाता है, ओके, उच्च रक्तदाब को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है भारत के प्रमुख धान्य फसल हैं, भारत के प्रमुख धान्य फसल है चावल, राइस, ठीक है। भारत के प्रमुख धान्य फसल क्या है जी? चावल है, ठीक है। नेक्स्ट है किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? तो सोयाबीन में हम लोग जानते हैं कि 42% प्रोटीन होता है, यानी 42%, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सोयाबीन, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा यानी मिट्टी को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? ओके, तो वो है मटर। ओके, कौन सी फसल को? मटर को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस पेड़ का छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है? तो दालचीनी आपने देखा होगा, ये छाल की तरह होता है, ठीक है, यानी कि दालचीनी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है तारपीन का तेल किससे प्राप्त किया जाता है? तो तारपीन का तेल जो है चीर नामक पेड़ से प्राप्त किया जाता है, यानी कि चीर नाम के पेड़ से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। ये पेड़ का नाम है, इसी से तारपीन प्राप्त किया जाता है, ठीक है, तारपीन का तेल। नेक्स्ट है सामान्य प्रयोग में आने वाला मसाला लौंग कहाँ से प्राप्त करते हैं हम लोग? तो ये जो हम प्राप्त करते हैं फूल की कली का यूज इसका जो हम लोग करते हैं, ठीक है, फूल की कली का यूज करते हैं, इसी से हम लोग प्राप्त करते हैं, ओके, लौंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बांस को किस किस में वर्गीकृत किया गया है? ओके, बांस को किस में वर्गीकृत किया गया है, किस में बांटा गया है? तो ये एक तरह का घास को घास में इसमें रखा गया है, ठीक है, बांस को घास के वर्गीकृत में वर्ग में रखा गया है, ठीक है, तो घास इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है जैव ईंधन किसके बीज से प्राप्त होता है? तो जैव ईंधन जो प्राप्त होता है वो जैट्रोफा से प्राप्त होता है, जैट्रोफा से जैव ईंधन प्राप्त होता है, जैट्रो जैट्रोफा से जैव ईंधन प्राप्त होता है, निकाला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है किस पादप को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? किस पेड़ पौधे को शाकीय भारतीय डॉक्टर कहते हैं? तो वो है आंवला का पौधा, ठीक है, तो आंवला पादप इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ओके, इसमें सबसे ज्यादा विटामिन सी मौजूद होता है, ठीक है। नेक्स्ट है पपीते में पीले रंग का क्या कारण है? पपीता जो पीला होता है उसमें किसकी मौजूदगी के कारण वो पीला होता है? तो वो है कैरी कैरी कैरिका जैंथिन, कैरिका जैंथिन नामक इसमें जो है पदार्थ पाया जाता है, इसी के कारण जो है पपीता जो है पीला होता है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है मिर्च का तीक्ष्ण का क्या कारण है, यानी मिर्च जो तीखा होता है किसकी उपस्थिति के कारण मिर्च हमें तीखा महसूस होता है, इसमें क्या ऐसा पाया जाता है? तो इसमें पाया जाता है कैप्सेइसिन। ओके, कैप्सेइसिन की उपस्थिति, कैप्सेइसिन की उपस्थिति के कारण ही हमें मिर्च जो है तीखा महसूस होता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 38 है, पांच जगत वर्गीकरण किसने किया था? पांच जगत वर्गीकरण जो है व्हिटेकर ने किया था, व्हिटेकर ने किया था। किसने किया था? व्हिटेकर ने पांच जगत का वर्गीकरण किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदन के पेड़ को क्या माना जाता है? तो चंदन के पेड़ को आंशिक मूल परजीवी माना जाता है। क्या माना जाता है? आंशिक मूल परजीवी माना जाता है, ठीक है। ओके, सो आज की इस वीडियो में मैंने aavrit beejon ki vargikee इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस आज की इस वीडियो में कवर किए हैं। लगभग सारे क्वेश्चंस इस टॉपिक से रिलेटेड कवर हो चुके हैं, जो कि आपके सभी competitive exams के लिए बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। सो थैंक you.